इस बार महाशिवरात्रि पर बहुत ही दुर्लभ संयोग बनने जा रहे हैं, जो कि कुछ राशियों के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। महाशिवरात्रि का पावन पर्व इस बार 8 मार्च शुक्रवार को मनाया जाएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि व्रत मनाई जाती है। इस बार महाशिवरात्रि बहुत ही खास संयोग बनने जा रहे हैं, जो कि 300 साल बाद महाशिवरात्रि पर इस बार सर्वार्थ सिद्ध योग है, शिव योग है, सिद्ध योग है और श्रवण नक्षत्र का संयोग बनने जा रहा है, जो कि बहुत ही विशेष है। इस दिन महाशिवरात्रि पर कुछ राशियों के लिए बहुत ही अच्छी बात मानी जा रही है कि उन्हें बहुत ही धन लाभ होगा। तो चलिए जान लेते हैं कि वो राशियाँ कौन-कौन सी हैं जिनको लिए महाशिवरात्रि का पर्व बहुत ही अच्छा रहने वाला है। वृषभ राशि, टॉरस। इस बार महाशिवरात्रि वृषभ राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ मानी जा रही है। वृषभ राशि वालों के अच्छे दिन शुरू होंगे। भगवान शिव की कृपा से सभी इच्छाएँ पूर्ण होंगी, हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी, कोई बड़ी खुशखबरी इन्हें मिल सकती है। इस दिन ये शिवजी पर, शिवरात्रि पर भगवान शिव पर सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाएं, दूध चढ़ाएं तो इनके लिए बहुत ही अच्छा लाभदायक सिद्ध होगी और वैसे जो संजोग बन रहा है वो भी इनके लिए बहुत ही अच्छा है। सिंह राशि, लियो। लियो वालों के लिए महाशिवरात्रि का व्रत है बहुत ही अच्छा दिन माना जा रहा है, क्योंकि इस दिन सभी इच्छाएं उनकी पूर्ण होंगी। मन चाही नौकरी मिलने का योग बन रहा है उनका। साथ ही उनका अगर कहीं पर वो कोई, अगर वो चाह रहे थे कि उनकी प्रमोशन हो, पद उन्नति हो, तो वो भी हो सकती है। उनकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। सिंह राशि वालों की आर्थिक स्थिति सुधरेगी महाशिवरात्रि पर, क्योंकि इस बार उनके लिए ऐसा संजोग बन रहा है। तो भी भगवान शिव पर पांच बेलपत्र चढ़ाएं और उन पर ओम लिखे चंदन से, और इसके साथ ही वो ये उपाय करेंगे तो उनकी जो है राशि पर, सिंह राशि पर भगवान शिव की बहुत विशेष कृपा होगी। तुला राशि, लिब्रा। लिब्रा राशि वाले के लिए भी इस बार महाशिवरात्रि पर बहुत ही उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होने वाली है। धन संबंधी सभी कार्यों में उन्हें सफलता मिलेगी। अगर कोई रिश्ते यहाँ मजबूत होंगे, दाम्पत्य जीवन भी सुखद रहेगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी। कोई विवाह का रिश्ता अगर कहीं बात चल रही हो तो बन सकती है या रिश्ता आ सकता है उनके लिए। अगर कोई दाम्पत्य जीवन में अगर कोई झगड़ा चल रहा है तो वो भी सही हो जाएगा। महाशिवरात्रि पर ऐसा संजोग है उनके लिए। वो भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा करें इस दिन।
कुंभ राशि कुंभ राशि वालों के लिए भी महाशिवरात्रि जीवन में खुशियों का आगमन, खुशियों की बौछार होने वाली है इस राशि वालों पर। इस समय कुंभ वालों की सभी इच्छाएँ पूर्ण होगी। अगर कहीं पर वो निवेश करते हैं तो बहुत ही अच्छा समय है उनके लिए। कोई बढ़िया नौकरी मिल सकती है। अगर व्यापार कर रहे हैं तो उसमें लाभ हो सकता है। कहीं रिश्ते की बात चल रही है तो वहाँ रिश्ता भी बन सकता है। कुंभ राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा सुखद है ये संजोग जो है शिवरात्रि पर। अगर वो भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा करेंगे और इस दिन वो भगवान का पाठ करेंगे, ओम नमः शिवाय का 108 बार मंत्र का जाप मंत्र का जाप करेंगे और माता पार्वती पर कुछ श्रृंगार की वस्तुएँ चढ़ाएँगे, कम से कम पाँच तो चढ़ाएँ या अपनी श्रद्धा के अनुसार है। और नैवेद्य के साथ पूरे पूजा करें उनकी, भगवान शिव का अभिषेक करें। साथ में आप गरीब लोगों को भोजन कराएँ। गरीब लोगों को भोजन कराने से भी भगवान प्रसन्न होंगे, शिव जी की उनको कृपा मिलेगी, माँ पार्वती की उन पर कृपा बनेगी, उनकी आर्थिक स्थिति है दृढ़ होगी और वो अगर कोई से भी कोई भी लाभ उनको मिल सकता है, चाहे वो नौकरी का हो, व्यापार का हो, अगर कोई नया बिजनेस चाहते हैं तो वो भी हो सकता है पूर्ण हो जाए, अच्छा उसमें फल मिले और शादी विवाह की बात भी बन सकती है। तो ये था इन राशि वालों के लिए शिवरात्रि पर बहुत ही अच्छा जो संजोग बन रहा है, जिससे कि इन राशि वालों को बहुत फ़ायदा होने वाला है अगर आप ये उपाय करोगे। और वैसे भी आप भगवान शिव का नाम लोगे, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करोगे 108 बार, तब भी आपको ये फल मिलेगा। तो आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखिए कमेंट में। Thank you.